Hello everyone, welcome back to my channel Katya Kids Learn with Fun. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे exploring society India and beyond class6 से chapter number 2 ocean and continents, जिसमें से पेज नंबर 30 तक हमने पढ़ लिया है। पेज नंबर 31 से हम स्टार्ट करेंगे ओशन। उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से ज़रूर विजिट कीजिएगा, क्योंकि ये वाला जो पार्ट 2 है उस पार्ट 1 से इंटरकनेक्टेड है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Ocean on the world map, जैसे कि हमने देखा था कि ओशन क्या होता है, एक ह्यूज वाटर बॉडी होता है, वो, अ, लैंड मास continents को कहते हैं। तो ह्यूज वाटर बॉडी जो होगा वो ओशन कहा जाएगा। वही अगर हम मैप देखें फिगर 2 पेज नंबर 32 पे, देखो ये मैप है, दिख रहा है, पूरा वर्ल्ड का मैप है, अ, जिसमें नॉर्थ में आर्कटिक, साउथ में सदर्न ओशन जिसको अंटार्कटिक ओशन भी कहते हैं, और टुवर्ड्स ईस्ट और टुवर्ड्स वेस्ट पैसिफिक ओशन है। In between North America, South America, Africa, Europe and lies the Atlantic Ocean, ठीक है। और अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, इन सब के नीचे है इंडियन ओशन। तो ये मेजर मेजर ओशन है जिसके बारे में हम अभी देखेंगे। चलो शुरू करते हैं। On the world map in figure 2.3, जैसा मैंने अभी आपको दिखाया पेज नंबर 32 पे था, हमने देखा कितने ओशन, 5 ओशन थे। पहला ओशन है पैसिफिक ओशन, जो सबसे बड़ा है, जिसको मैंने आप लोगों को बताया था कि ईस्ट डायरेक्शन में, पूर्वी डायरेक्शन में है, पूर्वी दिशा में है और पश्चिमी दिशा में है। हमारे ग्लोब पे अगर हम देखें तो ये पूर्वी और पश्चिमी दिशा में है। तो पैसिफिक ओशन सबसे बड़ा ओशन है। The Atlantic Ocean, Atlantic Ocean देखा आपने यहाँ पे, देखो मैप में अटलांटिक ओशन कहाँ है, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और अफ्रीका और यूरोप के बीच में है अटलांटिक ओशन, ठीक है। अब अगर हम उसके बाद बात करते हैं, उम, इंडियन ओशन के बारे में, तो इंडियन ओशन आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा, वो इंडिया के ऊपर ही इसका नाम पड़ा है इंडियन ओशन, और इंडिया के ठीक नीचे है अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के नीचे ये बना हुआ हमारा इंडियन ओशन है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अ, the Arctic Ocean and the southern, southern ocean को हम अंटार्कटिक ओशन भी कहते हैं। तो ध्यान रखिए बच्चों, सदर्न ओशन को अंटार्कटिक ओशन के भी नाम से पूछा जा सकता है मैप में लोकेट करने के लिए, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होइएगा। सदर्न ओशन और अंटार्कटिक ओशन दोनों एक ही है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Although we have listed 5 ocean, it is clear from the map that they are not really separate. हमने 5 ओशन के बारे में देखा, लेकिन मैप से ये क्लियर नहीं है कि ये सारे जो, अ, ओशन हैं वो सभी क्या हैं, सेपरेट नहीं हैं।
The line that divides them on the map are no more than convention. और जो मैप में लाइंस दिख रही हैं वो एक कन्वेंशन है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। The theme on the map are the natural world does not follow such boundaries. Nature, natural way में अगर एग्जैक्ट वे में देखा जाए तो इस तरीके की कोई बाउंड्री नहीं बनाई हुई है। मतलब अगर हम ये देखें कि पैसिफिक ocean में, अटलांटिक ocean में, इंडियन ocean में, एंटार्क्टिक ocean में या फिर आर्कटिक ocean में कहीं से भी बाउंड्री बनी हो, नेचर ने कोई बाफर्केशन क्रिएट किया हो, पर ऐसा कहीं भी कुछ भी नहीं है। ये जस्ट एक कन्वेंशन है, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हमने इसकी एक बाउंड्री बनाई है। Okay, sea water for example constantly flow across different ocean, sustaining a rich diversity of marinlife. Sea water ठीक उसी तरीके से फ्लो करता है, मतलब अब समुद्र में एक बैरिकेटिंग तो नहीं लगा है कि इंडियन ocean का पानी इंडियन ocean में ही रहेगा, है ना। तो इंडियन ocean का पानी अरबियन सी में भी चला जाता है, अरबियन सी और इंडियन ocean का पानी मिल करके अटलांटिक ocean में, पैसिफिक ocean में, मतलब सारा जो ocean है, सारी जो वाटर बॉडी है, सब एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। और इसी के साथ साथ फैलती है हमारी डिफरेंट डिफरेंट तरीके की मरीन लाइफ। मतलब मरीन लाइफ का मतलब आप अच्छा से समझते होंगे, वो ऐसा, अ, ऐसी चीज़ें जो ocean में पाई जाती हैं, जो सीज़ में पाई जाती हैं, मतलब एक तरीके से एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स जो होंगे वो मरीन लाइफ में शामिल होंगे। तो जो भी रिच डाइवर्सिटी है मरीन लाइफ की वो कहाँ पाई जाएगी? समुद्र के अंदर। ठीक है, many plants and animal species can be found across multiple ocean. तो उसी तरीके से जिस तरीके से हमने कोई बाउंड्री नहीं बनाई है, नेचर ने कोई बाउंड्री नहीं क्रिएट किया है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि बहुत सारी स्पीसीज जो हैं फिशेस की या प्लांट्स की, एक्वेटिक प्लांट्स की या फिर एक्वेटिक एनिमल्स की, ये सभी क्या होता है मल्टीपल ओशंस में पाए जाते हैं। Now let's move toward marine flora. Marine flora में टाइनी प्लांट्स होते हैं, छोटे-छोटे, जिनको हम एक्वेटिक प्लांट्स कहते हैं। और मरीन फ्लोरा इसलिए बोला जा रहा है कि ये अंडर द सी है, अंडर द ocean है, सॉल्टी है, इसका वाटर सॉल्टी है, तो इसलिए इसके अंदर जो, अ, प्लांट्स पाए जाएँगे उसको मरीन फ्लोरा कहा जाएगा। ठीक है, इसमें टाइनी प्लांट्स पाए जाते हैं जिसको हम एल्गी कहते हैं, और अलग-अलग तरीके की सी वीड्स पाई जाती हैं, जंगली प्रजातियां जो है समुद्र की ना, अ, जब प्लांट्स की समुद्र के अंदर जो पाई जाती हैं उनको हम सी वीड्स कहते हैं। The marine fauna consists of thousands of species of colorful fishes, dolphin, whales and countless mysterious deep sea creatures. अगर हम बात करते हैं किसकी, मरीन फाउना की। अब यहाँ पे फाउना मतलब एनिमल, ठीक है। तो मरीन फाउना का मतलब क्या हो गया, ऐसे जानवर जो समुद्र के अंदर रहते हैं या किसी एक्वेटिक वाटर बॉडी के अंदर रहते हैं, सॉल्टी वाटर बॉडी के अंदर रहते हैं, तो इसको हम कहते हैं मरीन फाउना।
इसमें बहुत सारी स्पीसीज शामिल है जिनमें कलरफुल फिशेस हैं, डॉल्फिन्स हैं, वेल्स हैं और बहुत सारे सी क्रीचर्स हैं जो समुद्र के बहुत ही अंदर रहते हैं। Each part of the ocean from the sunlit surface to the dark depth has its own diverse life form. अच्छा, अगर हम समुद्र को बाइफर्केट करें, अगर हम ocean को बाइफर्केट करें तो कैसे दिखेंगे? समुद्र का वो हिस्सा जिसमें सूरज की रोशनी आसानी से पड़ती है, है ना, तो वो समुद्र का ऊपरी हिस्सा होता है। इसके बाद लाइज द सेंटर वन, बीच वाला हिस्सा आता है जिसमें थोड़ी बहुत रोशनी पहुंचती है लेकिन ज़्यादातर उसमें अंधेरा रहता है। और बिल्कुल सबसे लास्ट वाला में बिल्कुल ही अंधेरा रहता है, यहाँ पर सनलाइट पहुँच नहीं सकती। ठीक है, तो इस तरीके से अलग-अलग तरीके के डेप्थ में, अलग-अलग ocean के अलग-अलग तरीके के डेप्थ में हमारा क्या होता है, डाइवर्स लाइफ फॉर्म पाया जाता है। कुछ क्रीचर्स ऐसे हैं जो समुद्र में ऊपर ऊपर ही रहेंगे, मतलब समुद्र का जो ऊपरी हिस्सा होगा जहाँ पे सनलाइट टच कर रही होगी उसी जगह पे होंगे। कुछ ऐसी स्पीसीज होंगी जो इन बिटवीन वाले हिस्से में होंगी और कुछ ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स की स्पीसीज होंगी जो डीप डाउन द सी रहती होंगी। ठीक है, मतलब समुद्र के बहुत अंदर की तरफ रहती होंगी। So let's move towards page number thirty two. इसके बारे में हमने जो मैप यहाँ पे दिया है, वर्ल्ड का मैप, इसके बारे में एक क्विक रिवीजन करते हैं। नॉर्थ पोल पे है आर्कटिक ocean, साउथ पोल पे है सदर्न ocean और एंटार्क्टिक ocean, ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में है towards east and towards west में है Pacific Ocean, North America, South America, Africa, Europe के बीच में है अटलांटिक ocean और अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के नीचे है हमारा इंडियन ocean. तो ये मेजर फाइव ocean है, सी तो बहुत सारे पाए जाते हैं। ठीक है, तो आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं। Locate the five ocean and in the table below mark the hemisphere of the uh, hemisphere और hemisphere they belong to. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि मैप में पैसिफिक ocean दिखाना है, अटलांटिक ocean दिखाना है, इंडियन ocean दिखाना है, सदर्न ocean दिखाना है और आर्कटिक ocean दिखाना है। ठीक है, और साथ में इनको मार्क करना है कि ये किस हेमिस्फीयर में पाए जाते हैं। तो अगर हम बात करते हैं पैसिफिक ocean की, तो पैसिफिक ocean नदर्न और सदर्न हेमिस्फीयर में दोनों में पाया जाता है। अच्छा, मैं एक बात क्लियर कर दूं कि जो हेमिस्फीयर है इसके बारे में हमने चैप्टर नंबर वन में देखा है, लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड वाले चैप्टर में जो हमारा इससे पहले का था। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि जो इक्वेटर से टुवर्ड्स नॉर्थ है वो हमारा नदर्न हेमिस्फीयर है और इक्वेटर से टुवर्ड्स साउथ है वो हमारा सदर्न हेमिस्फीयर है। ठीक है, तो अगर हाँ हम देखें ध्यान से तो केवल आर्कटिक ocean हमारा किस में होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होगा, और केवल सदर्न ocean जो होगा वो हमारा सदर्न हेमिस्फीयर में होगा। बाकी जितने भी ocean हैं वो सभी नॉर्दर्न और सदर्न दोनों हेमिस्फीयर में पाए जाते हैं। बात करते हैं पैसिफिक ocean की, तो पैसिफिक ocean नॉर्दर्न और सदर्न दोनों हेमिस्फीयर में पाया जाता है।
अटलांटिक ocean की अगर हम बात करें तो अटलांटिक ocean नदर्न और सदर्न दोनों में पाया जाता है और इंडियन ocean भी नदर्न और सदर्न दोनों हेमिस्फीयर में पाया जाता है। जबकि इंडियन ocean की अगर हम बात करें तो इसका ज़्यादातर हिस्सा हमारे सदर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इसका कम हिस्सा ही पाया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। It is visible on a map that the Pacific Ocean is the largest of all. देखो मैंने बताया था कि जो पैसिफिक ocean है वो सबसे बड़ा ocean है और ये मैप से भी क्लियर है, ठीक है। The Indian Ocean is the third largest while the Southern Ocean is the fourth. Indian Ocean की अगर हम बात करें तो हमने जैसे देखा था इंडिया के मैप में नीचे के साइड में इंडियन ocean ना इस जगह पे, तो इंडियन ocean जो है हमारा third number, third largest ocean है और सदर्न ocean फोर्थ है और सबसे छोटा है आर्कटिक ocean जो हमारे नॉर्थ पोल पे देख रहे हो आप, यूरोप और रशिया के ऊपर, ग्रीनलैंड के ऊपर और नॉर्थ अमेरिका के ऊपर, ठीक है। तो ये सभी, ये जो एरिया दिख रहा है ये एरिया क्या है, आर्कटिक ocean का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। As the map of ocean make, makes clear, the main limits of the Indian Ocean are Asia to the north, Africa to the west, Australia to the east, apart from the Southern Ocean in the south. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम मैप में देखें तो जो हमारा इंडियन ocean है इसका लिमिट क्या है, एशिया टू द नॉर्थ है ना, एशिया अफ्रीका के वेस्ट में है, Africa to the west and Australia to the east, ठीक है ना। ये, ये, ये अलग-अलग डायरेक्शन दिखा रहा है कि किस जगहों पे कौन कौन, आ, कौन कौन से continents हमारे लोकेटेड हैं और उसी, आ, इन बिटवीन में हमारा क्या है, इंडियन ocean है। On other side of India we find two parts of the Indian Ocean. India की अगर हम बात करें तो दोनों साइड में दो, दो तरीके के, उम, दो पार्ट्स पाए जाते हैं इंडियन ocean के। एक है अरबियन सी जो वेस्ट डायरेक्शन में है और दूसरा है बे ऑफ बंगाल जो हमारे ईस्ट डायरेक्शन में है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये पिक्चर क्लियर है, अरबियन सी हमारे वेस्ट में है और बे ऑफ बंगाल हमारा ईस्ट में है। Returning to the picture of the earth at the start of this chapter, you may have noticed white shape across the globe. अच्छा, जब भी हम इस चैप्टर की शुरुआत किए थे, चलो देखते हैं, जब हम इस चैप्टर की शुरुआत किए थे तो हमारे पास एक ग्लोब का ढांचा मिला था ना, देखा होगा आपने, ये देखो ये ग्लोब का ढांचा मिला था। इसके ऊपर जो, अ, ब्लू कलर का दिख रहा है वो ब्लू कलर का तो वाटर है, ये सबको क्लियर है। ब्राउन कलर का जो दिख रहा है, ग्रीनिश ब्राउन कलर में या ब्राउन कलर में कह लीजिए, अ, ये पूरा हमारा लैंड मास है। लेकिन ये जो वाइट कलर का दिख रहा है ये क्या है, ठीक है, जो वाइट कलर का दिख रहा है ये क्या है, और ये बेसिकली ocean के ऊपर ही है। इसी के बारे में हम अभी पढ़ेंगे। ये क्या है, They are the large mass of clouds, ये बड़े-बड़े बादल हैं। Such clouds bring rain to the continents, और यही जो क्लाउड्स हैं वो continents में बारिश लेकर के आते हैं। ठीक है, जैसे हम बात करते हैं मानसून रेन की ना, बारिश के दिनों में जो बारिश आती है, when India expect very summer originate in the ocean. Every summer जो है मानसून रेन्स कहाँ पे ओरिजिनेट होती हैं? इंडियन ओशन में। ठीक है, अ, इस मानसून सीजन के बिना, मानसून के बिना हम एग्रीकल्चर का काम नहीं कर सकते, हमारा लाइफ सफ़र करने लग जाता है, है ना, क्योंकि इसके बिना हमारे क्या होता है, हमारे जगहों पे, हमारे लैंड एरिया पे क्या हो जाता है, ड्रॉट आ जाता है, सूखा पड़ जाता है। But ocean often also give rise to the storm. केवल मानसून रेन्स ही नहीं लेकर के आते, ओशन और क्या लेकर के आते हैं, स्टॉर्म लेकर के आते हैं, बहुत बड़े बड़े समुद्री तूफान लेकर के आते हैं। Violent event with extreme rainfall or very strong winds such as cyclone, which can cause widespread damage to coastal regions of the world. और इतना स्ट्रॉन्ग विंड लेकर के आते हैं जैसे कि साइक्लोन है ना, जो बहुत ज़्यादा डैमेज करता है हमारे कोस्टल रीजन्स को, वर्ल्ड के किसी भी हिस्से में जहाँ पर हमारा, अ, ओशन टच कर रहा हो और वहाँ पर क्या होता है, उन जगहों पर हैवी स्टॉर्म आता है जिनको हम साइक्लोन कहते हैं ना। तभी इन साइक्लोन को आप अलग-अलग नामों से भी जानते होंगे, हर साल अलग-अलग महीने में जब जब जो आता है अल्फ़ाबेट के हिसाब से उनके नाम रखे जाते हैं। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं सुनामी के बारे में। सुनामी एक बहुत ही नेचुरल डिजास्टर है, जो बहुत बड़ा नेचुरल डिजास्टर है जो हमारे ओशन में ओरिजिनेट होता है। Okay, tsunami is another natural disaster that originates in the ocean. It is a huge and powerful wave generally caused by a strong earthquake or a volcanic eruption at the bottom of the ocean. Tsunami क्या है? एक नेचुरल, नेचुरल डिजास्टर है जो ओरिजिनेट होता है ओशन में, ठीक है, और बड़े-बड़े और पावरफुल वेव्स आते हैं। किसकी वजह से ये वेव्स आते हैं? जब बहुत भयंकर अर्थक्वेक आया होता है, ठीक है, जब बहुत भयंकर अर्थक्वेक आया होता है उस दौरान, अ, ये जो वेव्स हैं वो पावरफुल वेव्स हो जाते हैं। Tsunami can travel thousands of kilometres and submerge coastal areas. Tsunami जो है हजारों किलोमीटर ट्रैवल कर सकती है और हमारे कोस्टल एरिया को डुबा सकती है, सबमर्ज कर सकती है और बहुत बड़ा डैमेज लेके आ सकती है, कॉजिंग वाइड स्प्रेड डैमेज, बहुत बड़ा डैमेज लेकर के आती है।
चलो तो हम सुनामी के बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। On 26 December 2004, India and another 13 countries around the Indian Ocean were struck by a powerful tsunami caused by an earthquake in Indonesia. अच्छा, इंडोनेशिया में एक बहुत भयंकर अर्थक्वेक आया, राइट। अब जो वो अर्थक्वेक आया इसने 13 कंट्रीज़ को सराउंड कर लिया और जिसमें पावरफुल वेव्स निकली और वो पावरफुल वेव्स जो हैं उन 13 कंट्रीज़ के कोस्टल एरियाज़ को डैमेज कर गई। और वो दिन था 26 दिसंबर 2004 का, ठीक है। In India the Andaman and Nicobar island and the coast of Tamil Nadu and Kerala were severely affected and suffered much damage and loss of life. तो अगर हम बात करते हैं अंडमान निकोबार की और ख़ास करके इंडिया की बात करें तो इंडिया में अंडमान निकोबार आइलैंड है, हमारा यूनियन टेरिटरी है, राइट। तो अब इस यूनियन टेरिटरी पे बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ था। इसमें इतना ज़्यादा डैमेज हुआ था कि पूरा, अम, जो हमारा आइलैंड था वो डैमेज हो गया था और बहुत सारे लोग मारे गए थे। ठीक उसी तरीके से तमिलनाडु और केरला कोस्ट पे भी वही सीन हुआ था। तमिलनाडु कोस्ट जो है वो टुवर्ड्स ईस्ट है, मतलब हमारा बे ऑफ बंगाल में है, और केरला हमारा अरबियन सी में है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था, ठीक है। 2 लाख से ज़्यादा पीपल जो लोग हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ खो दी थी। और हम सब ने पता है हमने क्या किया था, हम सबने स्कूल्स में अपने अपने डोनेशन दिया था उन अफेक्टेड एरियाज़ के लोगों को सपोर्ट करने के लिए। Such tsunamis are rare but very destructive. ये जो सुनामी होती हैं कभी-कभी आती हैं लेकिन बहुत भयंकर होती हैं, है ना, बहुत ज़्यादा डैमेज करके जाती हैं। Luckily they can often be detected before they hit a coast. और अब क्या हो रहा है कि अब इनको डिटेक्ट कर लिया जाता है जब भी ये किनारों में टकराते हैं, समुद्र के किनारों से जब भी टकराते हैं कोस्टल एरियाज़ में, तो इनको डिटेक्ट करने की बात हो रही है, है ना। इनको डिटेक्ट करने के इंस्ट्रूमेंट इन्वेंट किए जा चुके हैं। Many countries collaborate in such early warning system, और इस वार्निंग सिस्टम में बहुत सारी कंट्रीज़ ने कोलैबोरेशन दिया है, ठीक है। There is in particular an Indian Ocean tsunami warning system. अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में Indian ocean tsunami warning system जो है लगा रखा है, जिसमें कि बहुत सारी कंट्रीज़ कंट्रीब्यूट करती हैं और इसकी वजह से हम अपने लाइफ को और प्रॉपर्टी को समय रहते बचा पाते हैं। Event that led to loss of life and property are handled under disastermanegement. बच्चों अगर हम बात करते हैं disastermanegement की तो वो सारी चीज़ें, अ, वो सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं जो किसी के लाइफ की और प्रॉपर्टी को डैमेज पहुंचाते हैं, ठीक है। तो वैसी पढ़ाई को हम क्या कहते हैं, disastermanegement, Okay, तो बेसिकली क्या चीज़ होता है, जब भी कोई नेचुरल क्लैमिटी आती है, जैसे अर्थक्वेक आ गया, वॉल्केनिक इरप्शन आ गया, सुनामी आ गया, कोई साइक्लोन आ गया, है ना, इन सभी जगहों पे, या फिर लैंडस्लाइड हो गया या बादलों का फटने का सीन हो गया, इन सभी जगहों पे disastermanegement में जो ट्रेंड लोग होते हैं वो लोगों की, की लाइफ को सेव करने के लिए या उनकी प्रॉपर्टी को सेव करने की कोशिश करते हैं। India has its own national disastermanegement authority, और इंडिया के पास खुद का नेशनल disastermanegement अथॉरिटी है to deal with all kinds of disaster, ताकि अलग-अलग तरीके के डिजास्टर से हम जूझ सके। इनमें हम उनकी हेल्प लेकर के अपने आप को सक्सेसफुल बनाते हैं, है ना। नेशनल disastermanegement अथॉरिटी जो है इंडिया की, वो सभी डिजास्टर से लड़ने के लिए तैयार रहती है, इनकी उनको पूरी ट्रेनिंग दी जाती है। So, uh, we start continue we continue, um, this chapter in the third part with the continents. Continent से हम शुरू करेंगे, पेज नंबर 34 पे है, exploring society india and beyond chapter से। कॉन्टिनेंट को हम पढ़ेंगे अपने अगले सेक्शन में। Till then take care and keep watching Katya Kids Learn with Fun. Please do like, share and subscribe to my channel. हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमसे जुड़े रहिएगा। Thanks for watching.